नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जेआरएफ hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम अपना इकाई तीन कर रहे हैं और इसमें हमने लगभग इसके तीन पार्ट्स कर लिए हैं, जिसमें हमने साहित्यशास्त्र के बारे में पढ़ लिया था और साहित्यशास्त्र क्या है, कौन-कौन से प्रमुख संस्कृत के आचार्य हैं जिन्होंने काव्यशास्त्र या साहित्यशास्त्र के ऊपर अपने परिभाषाएं व्यक्त की हैं कि कौन-कौन से काव्य के लक्षण होते हैं। ये संस्कृत जो काव्य आचार्य हुए हैं उनके जो लक्षण थे, हमने जो काव्य के लक्षण उन्होंने बताए हैं वो हमने पहले discuss कर लिए थे अपने थर्ड लेक्चर में। आज का जो हमारा ये चौथा लेक्चर है इसमें हम discuss करेंगे हिंदी और जो पाश्चात्य विचारक हैं आपके, उन्होंने जो काव्य के लक्षण दिए हैं वो कौन-कौन से हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि ये लगभग आपके बीच में मैंने वही परिभाषाएं रखी हैं या फिर महत्वपूर्ण जो हैं वो रखी हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर में आप देखेंगे साहित्य या कविता क्या है, यहाँ से बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछने की संभावना रहती है। और कविता क्या है नाम से हमारा जो एक निबंध भी है जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है वो उन्होंने लिखा है, और उससे भी बहुत बार आप देखते हैं कि कई बार स्थापना और तर्क में प्रश्न पूछा जाता है, कई बार उनकी जो प्रमुख पंक्तियां हैं वो पूछी जाती हैं। तो ये वाला लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। हालांकि इसमें मैक्सिमम क्या है, सब की सब परिभाषाएं हैं जो काव्य लक्षण को लेकर संस्कृत आचार्यों के अलावा जो आपके हिंदी के आचार्य हुए हैं और इसके साथ ही साथ जो हिंदी के दूसरे कवि हुए हैं और पाश्चात्य जो चिंतक हुए हैं उन्होंने जो काव्य लक्षणों के ऊपर चर्चा की है वो हम आज विस्तार से इसके ऊपर देखेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे जो साहित्यशास्त्र के पहले के तीन लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके इकाई तीन के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने कंप्लीट विस्तार से सिस्टमेटिकली और सिलसिलेवार तरीके से इन चीज़ों को व्याख्यायित किया है। तो आज हम इसका जो फोर्थ पार्ट है वो लेके आए हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। और सबसे पहले हम यहाँ पर जान लेते हैं हिंदी काव्य लक्षण। तो देखिए क्या कहते हैं, हिंदी के अधिकांश लक्षणों में मौलिकता कम देखने को मिलती है। तो क्यों मौलिकता कम देखने को मिलती है? क्योंकि इसमें लक्षणों की बजाय ये माना गया है कि कविता क्या है, इस पर ज़्यादा जोर दिया गया है। ये हम आगे देखेंगे भी कि किस तरीके की परिभाषाएं इन्होंने देने की कोशिश की है। जो भी आपके हिंदी और अंग्रेजी या पाश्चात्य जो विचारक हैं उन्होंने जो परिभाषाएं काव्य लक्षण के संदर्भ में दी हैं वो क्या हैं, ज़्यादातर उसमें जो आपकी मौलिकता है वो कम देखने को मिलती नजर आती है। तो देखिए पूर्ववर्ती हिंदी काव्य में प्राप्त लक्षणों में तो अधिकांश संस्कृत के लक्षणों पर आधारित हैं। तो ये चीज़ हम जब रीतिकाल के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर हमने देखा था कि रीति जो रीतिकालीन आधुनिक जो पूर्वकालीन कवि हैं, ठीक है, है ना, उन्होंने क्या किया है, जो संस्कृत के लक्षण ग्रंथ थे उन्हीं के आधार पर लक्षण ग्रंथों की रचना की है और उसमें उन्होंने क्या किया है, कविता क्या है या फिर कविता के लिए कौन-कौन सी चीज़ें उपयोगी हैं वो उन्होंने discuss की हुई हैं। तो इसलिए ये कहते हैं कि उनमें क्या है, लक्षणों में प्राप्त तो अधिकांश क्या है, काव्य में प्राप्त लक्षणों में तो अधिकांश संस्कृत के लक्षणों पर आधारित हैं। जो संस्कृत के लक्षण हैं वही क्या मिलते हैं हमें हिंदी की कविताओं में मिलते हैं। आगे ये कहते हैं कि आधुनिक लक्षणों पर अधिकांश प्रभाव अंग्रेजी का है और जो आधुनिक लक्षण हमें दिखते हैं उस पर प्रभाव किसका दिखता है, इंग्लिश का प्रभाव ज़्यादा देखने को मिलता है। लेकिन इसके बावजूद ये क्या कहते हैं कि कुछ एक परिभाषाएं हैं जो कविता या काव्य लक्षण के संदर्भ में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो कौन कौन सी हैं। तो इसमें सबसे पहली जो परिभाषा है, देखिए यहाँ पर जो हमारे पूर्व में जो थे रीतिकालीन की जो पूर्व अवस्था में थे, है ना, जो कवि थे वो कौन से हैं, देखिए उसमें जिसको हम पूर्व मध्यकाल भी कहते हैं, वहाँ पर क्या है, वहाँ पर आचार्य केशव की ही हमने एक ही परिभाषा इनकी ली है। हालांकि इसके अलावा कुलपति मिश्र हुए हैं, ठीक है, भिखारी दास हुए हैं, इन्होंने कुछ ना कुछ चीज़ें कही हैं कविता के बारे में, काव्य लक्षणों के बारे में, लेकिन वो ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। लेकिन जो केशवदास की ये परिभाषा है ये कई बार पूछी जाती है। इसके अलावा सुरती मिश्र ने भी काव्य सिद्धांत में काव्य के कुछ एक लक्षण दिए हैं, लेकिन वो भी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। तो जो महत्वपूर्ण यहाँ पर पंक्ति बार बार यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछी गई है वो यही है कि जो आचार्य केशवदास की देखिए, यद्यपि सुजाति सुलक्षणी सुवर्ण सुरस सरस सुभृत भूषण बिना न विराजे कविता बनिता मित। तो ये परिभाषा बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। किसकी है ये? आचार्य केशवदास की है और ये आपका जो पूर्व मध्यकाल है उसके अंतर्गत आती है, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं कि केशवदास ने क्या कहा है कि जो आपकी कविता है उसके लिए उन्होंने कोई एग्जैक्ट परिभाषा तो नहीं दी, लेकिन उन्होंने कहा कि कविता के लिए क्या है आपका जो ये अलंकार वगैरह बहुत ही ज़रूरी है कि वही इसके क्या है, भूषण है, आभूषण है, ठीक है। तो ये चीज़ कौन मानते हैं? ये मानते हैं आचार्य केशवदास, है ना। तो इनके कहने का मतलब क्या है कि काव्य की जो शोभा होती है वो किससे बढ़ती है, वो अलंकार से ही मानी जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें देखने को मिलती है आचार्य केशवदास ने। तो केशव ने देखिए इनके विचार से क्या है कि रस, छंद और शब्द ये क्या है, सौंदर्य के साथ अलंकार होना आवश्यक होता है, ठीक है। तो ये मानते हैं। तो इसके अलावा देखिए जो आपका काव्य सरोज रचना है उसमें भी एक परिभाषा दी गई है। तो अगर आपको ये संपूर्ण परिभाषाएं अगर चाहिए तो आप जो है हमारी जो पुस्तक आती है Kavyashastr के ऊपर देखिए भगीरथ मिश्र की, है ना, उसको आप ले सकते हैं। हालांकि मैंने इसके ऊपर कंप्लीट एक लेक्चर तैयार किया है कि आपके लिए कौन कौन सी पुस्तकें जो है बेहद उपयोगी हैं, आप उसको भी देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो Kavyashastr की पुस्तक है डॉक्टर भगीरथ मिश्र की, वहाँ पर मैक्सिमम कवियों की जो आपके पूर्व मध्यकालीन कवि हैं उनकी परिभाषाएं दी गई हैं। यहाँ पर मैंने मेनली जो महत्वपूर्ण परिभाषा थी वो रख दी है। चलिए अब हम इसके अलावा देखते हैं जो आधुनिक हुए हैं उनमें से कौन कौन से हैं। तो इसमें सबसे पहला जो और प्रमुख जो नाम आता है देखिए ये किसका है, ये है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी क्या कहते हैं कि ये कहते हैं कि अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम क्या है, कविता है। तो इन्होंने लगभग तीन चार परिभाषाएं दी हैं, है ना। तो जिसमें इन्होंने कविता का अलग अलग तरीके से व्याख्यायित करने की कोशिश की कि कविता क्या है, समझाने की इन्होंने एक तरीके से कोशिश की है। हालांकि इसके अलावा ये भी कहते हैं कि जो यहाँ पर चार पांच तो हमने लिखी रखी हैं, इसके अलावा ये भी इस तरीके से भी कहते हैं कि किसी भी प्रभावोत्पादक और मनोरंजक लेख जैसे बात हो गया या वक्तृता हो गया, है ना, उसका नाम ही क्या मानते हैं, ये कविता ही मानते हैं। ठीक है, कोई भी बात कहते हैं आप मनोरंजन के लिए, तो इसके अनुसार हम कह सकते हैं कि इन, इनकी जो परिभाषा है उस इस तरीके से इन्होंने दी है, तो जिसमें इन्होंने ये कहा है कि किसी भी प्रभावोत्पादक और मनोरंजक लेख, बात या वक्तृता का नाम कविता है। तो ये भी इनकी एक अन्य परिभाषा है जो यहाँ पर मैं किसी कारणवश नहीं रख पाया हूँ। तो इस परिभाषा के अनुसार क्या हो सकता है कि जो कविता है वो प्रभावी और मनोरंजक होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं कि कविता कैसी होनी चाहिए, इस पर बात कर रहे हैं कि ना कि ये बता रहे हैं कि कविता के लक्षण क्या-क्या हैं। ठीक है, और यही चीज़ ज़्यादातर आधुनिक कालीन कवियों और पूर्व मध्यकालीन कवियों में देखने को मिलती है, साथ ही साथ अंग्रेजी साहित्यकारों में। तो इसलिए हमने जो पहले ही बात पढ़ ली थी कि इसमें मौलिकता का एक तरीके से अभाव देखने को मिलता है। आगे देखिए कि मनोभाव शब्दों का रूप धारण करते हैं, वही कविता है, चाहे वो पद्यमात-, पद्यात्मक हो चाहे फिर गद्यात्मक। तो यहाँ पर फिर से वही चीज़ ये कह रहे हैं कि जो भी हमारे मन में उठने वाले भाव हैं, मनोभाव हैं, उनको जब हम शब्दबद्ध करते हैं, है ना, जब वो शब्दों का रूप धारण करते हैं, मान लीजिए हमारे मन में कोई विचार उत्पन्न हो रहा है, उसके बाद हम उसको लिख रहे हैं, तो वही क्या है, एक तरीके से कविता है, चाहे फिर वो पद्यात्मक हो चाहे आपका गद्यात्मक। तो ये मानते हैं कि कविता आपकी पद्यात्मक और गद्यात्मक दोनों ही तरीके से आपका क्या है, काव्य है, है ना। तो यहाँ पर कविता का मतलब आपने संकुचित न लेकर क्या करना है, इसका व्यापक अर्थ लेना है कि कविता का मतलब काव्य है पूरा, चाहे आपका गद्यात्मक हो पद्यात्मक हो, जो भी चीज़ इसमें समाहित हो। तो ये मानते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। तीसरी जो इनकी महत्वपूर्ण परिभाषा है देखिए, ये कहते हैं कि कविता प्रभावशाली रचना है जो पाठक या श्रोता के मन पर आनंददायी प्रभाव डालती है। तो ये देखिए, कई बार आपने देखा होगा इस तरीके की परिभाषाएं पूछी जाती है यूजीसी नेट की परीक्षा में, और ये पहले पूर्व में पूछी गई हैं। और 2004 से लेकर के 2050 तक के जितने भी हमारे प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, उनसे लगभग चुनिंदा जो प्रश्न हैं, जिनका लगभग हज़ार प्रश्नों का संग्रह हम आपके बीच में बहुत जल्द लेके आने वाले हैं। तो आप यूजीसी नेट हिंदी की तैयारियों के लिए हमारे साहित्य वार्ता, Hindi Sahitya warta चैनल के साथ जुड़े रहिए। यहाँ पर आपको कंप्लीट तैयारियाँ करवाई जाएंगी। और इसके साथ ही साथ अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। वहाँ पर हम कंप्लीट जो चीज़ें हमसे छूट जाती हैं लेक्चर्स के माध्यम से, उनको हम वहाँ पर कवर अप करने की कोशिश करते हैं अपने क्विज़ के जरिए। तो आप क्विज़ देने के लिए भी हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। समय समय पर हम वहाँ पर क्विज़ करवाते रहते हैं, तो आपके लिए वो भी बेहद उपयोगी साबित हो सकती हैं। पीडीएफ भी वहाँ पर मुहैया करवा दी जाएगी, जो भी हम चीज़ें यहाँ पर पढ़ा रहे हैं। तो यहाँ पर चौथी जो इनकी परिभाषा है देखिए, कविता द्वारा असंभव को भी संभव किया जा सकता है। तो ये भी कौन मानते हैं, ये महावीर प्रसाद द्विवेदी जी मानते हैं। तो देखिए, कविता के संदर्भ में महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने बहुत सारी चीज़ें कही हैं। आगे हम काव्य लक्षणों और काव्य प्रयोजनों में भी देखेंगे, है ना, जो काव्य हेतु हैं उसमें भी हम देखेंगे कि इन्होंने कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर कही हैं। तो जो बहुत महत्वपूर्ण नाम है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का कविता के संदर्भ में। ठीक है, चलिए अब हम आगे देख लेते हैं। इसके अलावा जो हिंदी के अन्य आधुनिक कवि हुए हैं या आधुनिक जो आलोचक हुए हैं वो क्या कहते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या कहते हैं, ये कहते हैं, देखिए, कविता को जीवन और जगत की अभिव्यक्ति माना है। तो कई बार इस तरीके से ही प्रश्न पूछा जा सकता है कि कविता को जीवन और जगत की अभिव्यक्ति किसने माना है? तो ये माना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। देखिए, उनका विचार है कि व्यक्त की अभिव्यक्ति जगत है, ठीक है, और इस प्रकार कविता अभिव्यक्त अभिव्यक्त की अभिव्यक्ति है, यहाँ पर अभिव्यक्त होगा, ठीक है, अभिव्यक्त की अभिव्यक्ति हुई और इस लक्षण से कविता की सदा रहने वाली नव्यता और विविधता का संकेत मिलता है। तो ये कहते हैं कि इस तरीके से क्या है, आपकी कविता में नव्यता मतलब नवीनता है और विविधता मतलब अनेक रूपता का संकेत मिलता है हमें कविता में। ये कौन मानते हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं। यहाँ पर आपने पहली जो लाइन है यही याद रखनी है, इनकी महत्वपूर्ण यही है। क्यों? क्योंकि कविता को ये जीवन और जगत की अभिव्यक्ति मानते हैं और ये बात कई बार परीक्षा में पूछी जा सकती है, ठीक है। आगे है देखिए इनकी जो ये परिभाषा है, इसको तो आपने बहुत बार देखा ही होगा कि कहीं ना कहीं इसको पूछा ही जाता है। हृदय की मुक्तावस्था के लिए किया हुआ शब्द विधान काव्य है। तो ये भी कौन मानते हैं? ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी मानते हैं कि जो आपका हृदय है उसकी मुक्त अवस्था के लिए किया हुआ जो शब्द विधान होता है उसको ही हम नाम देते हैं काव्य का, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी कौन सी बात, वही बात समझा रहे हैं कि कविता क्या है, है ना। लेकिन जो पहले हमने संस्कृत के आचार्यों की कविताएँ, सॉरी जो परिभाषाएं पढ़ी उसमें हमने क्या बोला, शब्दार्थो साहित्य काव्यम ननु शब्दार्थो साहित्य काव्यम, ठीक है। तो इस तरीके की उन्होंने परिभाषा दी कि शब्द अर्थ के संयोग से जो कविता बनती है, ठीक है। यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि क्या है ये चीज़, इसमें थोड़ी सी डिफरेंस इनमें देखने को मिलता है। आगे देखिए हिंदी काव्य लक्षण किसके अनुसार, शुक्ल जी के अनुसार ही। ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है। तो ये बात तो आपने बहुत बार यूजीसी नेट की परीक्षा में देखी होगी, लगभग दूसरे या तीसरे नेट के पेपर में ये ज़रूर आती ही रहती है ये पंक्ति, और ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल की है। इसके संदर्भ में भी आपको बहुत सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। कई बार इसको स्थापना और तर्क में भी दे दिया जाता है, और स्थापना और तर्क के ऊपर भी हमने लगभग दो लेक्चर्स तो पूरे के पूरे पहले ही कर दी हैं, और इसके अलावा जो भी आपको 2004 से 20 के स्थापना और तर्क होंगे वो भी प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ये पंक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जिस प्रकार आत्मा की मुक्त मुक्त अवस्था क्या कहलाती है, ज्ञान दशा, उसी प्रकार हृदय की मुक्त अवस्था रस दशा कहलाती है। और हृदय की इसी मुक्ति साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती है उसे कविता कहते हैं। देखिए ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है, ये पहले भी हमने कर ली थी कि हृदय की मुक्ति साधना के लिए हम क्या करते हैं, मनुष्य जो वाणी, मनुष्य की वाणी जो शब्दों का विधान करती है उसे ही क्या कहा जाता है, कविता कहा जाता है। ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। आगे जयशंकर प्रसाद, ठीक है, जिन्हें छायावाद का ब्रह्मा या विष्णु या महेश क्या क्या कहा जाता है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं, बता सकते हैं, ठीक है। तो प्रसाद क्या कहते हैं, देखिए ये कहते हैं कि काव्य आत्मा की संकल्पात्मक अनुभूति है, ठीक है, जिसका संबंध विश्लेषण या विज्ञान से नहीं है। तो ये वाली पंक्ति भी इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण है। और छायावादी कवियों ने मैक्सिमम ने आपकी कविता के संदर्भ संदर्भ में कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर कही हैं। तो आप एक बात जो भी आपके पास यूजीसी नेट सेट या फिर अन्य जो उपयोगी पुस्तकें हैं हिंदी से रिलेटेड, उनमें आप देख सकते हैं इन्होंने कविता के ऊपर कुछ ना कुछ चीज़ें कही हैं, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए जो सुमित्रा नंदन पंत हुए हैं वो कहते हैं कि कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, लेकिन इसको कई बार क्या मानते हैं कि ये अपने आप में क्या है, अधूरी एक इनकी परिभाषा है। क्यों? क्योंकि परिपूर्ण क्षण अपने आप में कोई भी नहीं माना जाता है, इस तरीके से आलोचक कहते हैं। आगे कहते हैं महादेवी वर्मा की जो कथन है, देखिए, कांटा चुभाकर उसकी पीड़ा की अनुभूति तो संसार कराता है, पर कवि बिना कांटा चुभाए उसकी पीड़ा की अनुभूति करा देता है। तो ये वाली पंक्ति भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए महादेवी वर्मा कह रही हैं कि कांटा चुभाकर उसकी पीड़ा की अनुभूति तो संसार कराता है, ठीक है, लेकिन कवि का काम क्या होता है कि वो बिना कांटा चुभाए ही आपको संसार की जो भी गलत चीज़ें हैं या जो भी त्रुटियां हैं, बुराइयां हैं, खामियां हैं, उनको उजागर करके आपके मन में एक तरीके से करुणा, दया भाव कौन करती है, पीड़ा की अनुभूति कौन कराती है, वो कविता है या फिर आपका साहित्य है, ठीक है। तो ये महादेवी वर्मा की महत्वपूर्ण पंक्ति मानी जाती है। और आगे ये क्या कहती हैं, देखिए, कविता कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है। तो देखिए भावनाओं का चित्रण किसने कहा है, ये कहा है महादेवी वर्मा ने। और वह चित्रण इतना ठीक है कि उससे वैसी ही भावनाएं किसी दूसरे के हृदय में आविर्भूत होती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें देखिए कि कविता भी किसकी भी भावनाएं होती है, कवि विशेष की भावनाओं का उसमें चित्रण रहता है, लेकिन वो इतनी ठीक होती हैं कि उससे वैसी ही भावनाएं हम जो पाठक हैं, श्रोता है, जो हमारी कविता को सुनते हैं, उनको भी उसके हृदय में भी क्या होता है, वैसा ही वैसा एक तरीके से उसको अनुभव महसूस होता है, ठीक है। तो ये मानते हैं महादेवी वर्मा जी। इसके अलावा जो आधुनिक में और हैं, देखिए साठोत्री या फिर उसके साथ के, है ना, प्रेमचंद भी हमने इसमें रख दिए हैं, वो क्या कहते हैं, ठीक है। इसमें देखिए प्रेमचंद कहते हैं कि काव्य जीवन की आलोचना है। तो यहाँ पर एक चीज़ और महत्वपूर्ण देखने वाली है, देखिए ये वाला थोड़ा सा कंफ्यूजन करने वाला आपके कथन है या परिभाषा है। यहाँ पर प्रेमचंद कहते हैं कि काव्य जीवन की आलोचना है, लेकिन इसके अलावा जो आपके मैथ्यू अर्नोल्ड हैं, देखिए वो क्या कहते हैं। मैथ्यू अर्नोल्ड की अगर जब आप परिभाषा पढ़ेंगे तो उन्होंने भी इसी तरीके की कुछ एक कुछ परिभाषा दी है। तो वो कहते हैं कि मूलतः कविता जीवन की आलोचना है। तो थोड़ा सा ही फर्क है इसमें, तो इसको आपने समझना है। आगे हम उसको एक बार फिर से देखेंगे कि वो क्या कहते हैं, मैथ्यू अर्नोल्ड क्या कहते हैं और प्रेमचंद क्या कहते हैं। तो दोनों ने क्या कहा है कि ये जीवन की आलोचना है। हालांकि बीच बीच में आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल भी इस तरीके से कहते हुए नजर आते हैं, लेकिन सटीक उनकी परिभाषा इस तरीके से नहीं है, ठीक है। काव्य आत्माभिव्यक्ति है, तो ये कहते हैं डॉक्टर नगेंद्र, ठीक है, रसवादी आलोचक, है ना। तो काव्य अनु आत्माभिव्यक्ति का क्या है, आत, आत्माभिव्यक्ति ही है, ये कौन मानते हैं, डॉक्टर नगेंद्र मानते हैं। कविता भाषा में आदमी होने की तमीज़ है, तो ये सुदामा पांडे धूमिल का कथन है। और अंतिम जो आधुनिक कवियों में जो महत्वपूर्ण था, जो यहाँ पर मैंने रख दिया है, वो है कि कविता सबसे पहले और अंत में क्या है, शब्द हैं। तो ये भी कौन मानते हैं, अज्ञेय मानते हैं कि जो शब्द हैं वही क्या हैं, कविता हैं, सबसे पहले भी और अंत में भी क्या हैं, शब्द ही हैं काव्य। ठीक है, तो ये आगे है। और इसके अलावा बहुत सारे हिंदी के आपके जो आलोचक हैं, आपके जो विद्वान हैं, है ना, नंद दुलारे वाजपेयी हो गया, बाबू गुलाब राय हो गया, उन्होंने कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर कही हैं आपकी कविता के संदर्भ में, तो आप एक बार उनको भी ज़रूर देख लीजिएगा। सिर्फ और सिर्फ इससे ही आपका काम चलने वाला नहीं है। आपके लिए मैंने बहुत सारे रास्ते बता दिए हैं कि किन किन पुस्तकों से आप देख सकते हैं, और पुस्तकें मैंने आपको पहले बता दी हैं। अब हम देख लेते हैं जो आपके पाश्चात्य हुए हैं या फिर दूसरे जो आपके अंग्रेजी काव्य लक्षण हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो जॉन ड्राइडन हुए हैं वो कहते हैं कि पोइट्री इज आर्टिकुलेट म्यूजिक, कि कविता क्या है, सुस्पष्ट संगीत है। ठीक है, तो इन्होंने भी कोई लक्षण नहीं दिया है, देखिए सिंपली क्या बताया कि संगीत है, वही क्या है आपका कविता है। नेक्स्ट है जो कॉलरिज, इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण ये परिभाषा है कि कविता सर्वो सर्वोत्तम शब्द अपने सर्वोत्तम क्रम में कविता होती है। ठीक है, poetry is the best words in best order. तो ये कौन कहते हैं, कॉलरिज, कि जब सर्वोत्तम शब्द मतलब सबसे अच्छे जो शब्द हैं वही क्या होते हैं, अच्छे क्रम में व्यवस्थित क्रम में रखे जाएं, उसको ही क्या कहा जाए जाता है, आपका कविता कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप मान सकते हैं कि उसमें लयात्मकता हो, ठीक है, तो वो चीज़ इसमें इन्होंने कही है कि उसको सिस्टमेटिकली तरीके से शब्दों को रखना है, वही कविता है, ऐसे कविता नहीं बन सकती। आगे जो विलियम वर्ड्सवर्थ हैं, देखिए इनके संदर्भ में भी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, हालांकि विस्तार से हम इनके बारे में पढ़ेंगे पाश्चात्य Kavyashastr के अंतर्गत। यहाँ पर इनकी जो महत्वपूर्ण कविता है, सॉरी परिभाषा है, उसको देख लेते हैं कविता के संदर्भ में। ये कहते हैं कि कविता प्रबल अनुभूतियों का सहज उद्रेक है जिसका स्रोत शांति के समय में समृद्ध मनोवेगों से फूटता है। तो ये कौन मानते हैं, ये विलियम वर्ड्सवर्थ मानते हैं। Poetry is the spontaneous overflow of powerful आपका feelings, it takes its origin from emotions recollected in tranquillity. ठीक है, तो ये मानते हैं विलियम वर्ड्सवर्थ। लेकिन इसके अलावा इनकी जो एक संक्षिप्त जैसी परिभाषा है, देखिए, कविता प्रबल भावों का सहज उच्छ्वास है। ठीक है, तो ये भी किसकी है, आपके विलियम वर्ड्सवर्थ की है कि कविता क्या है कि प्रबल आपका जो भावों का क्या है, सहज उच्छ्वास है। तो यहाँ पर सहज उद्रेक है, दूसरी में सहज उच्छ्वास है, तो एक ही चीज़ है, इसको थोड़ा सा संक्षिप्त करके कहा गया है, तो आप इसको याद रख लीजिएगा। चलिए आगे है देखिए अंग्रेजी काव्य लक्षणों में जो अगला नाम है मैथ्यू अर्नोल्ड का, जिसकी बात मैं पहले भी कर रहा था। तो इन्होंने क्या कहा था, देखिए, कविता जीवन की सौंदर्यमयी और आनंदपूर्ण व्याख्या है। तो सबसे पहले तो इन्होंने क्या कहा कि कविता जो है वो क्या है, जीवन की सौंदर्यमयी और आनंदपूर्ण व्याख्या है, ये कहते हैं मैथ्यू अर्नोल्ड। और आगे ये क्या कहते हैं, देखिए, कविता अपने मूल रूप में जीवन की आलोचना है। तो देखिए कविता अपने मूल रूप में क्या है, जीवन की आलोचना है, ठीक है। और प्रेमचंद ने क्या कहा था, काव्य जीवन की आलोचना है। तो उन्होंने मूल रूप से नहीं लिखा, उन्होंने कहा कि वो जीवन की आलोचना है काव्य, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि कविता अपने मूल रूप में जीवन की आलोचना है। तो ये कंफ्यूजन नहीं रखना है, इसको आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट है देखिए, कविता तो कल्पना और भावों की व्याख्या है, ये कहते हैं विलियम हेजलिट। जबकि जो लॉर्ड मैकाले हैं वो कहते हैं कि शब्दों के काल्पनिक जाल में फंसाने वाली जादूगरनी कौन है, कविता है। तो मेन मेन जो भी यहाँ पर लक्षणों के रिगार्डिंग परिभाषाएं थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं, आपके चाहे हिंदी के आचार्य आलोचक हों या फिर संस्कृत के जो आपके संस्कृत के अलावा जो इंग्लिश के चिंतक हैं उनकी जो परिभाषाएं थी वो मैंने रख दी हैं। इसके अलावा बहुत सारी और भी हो सकती हैं, लेकिन फिलहाल आज के लिए इतना ही। और अब हम जाते जाते देख लेते हैं कि जो सर्वमान्य है, सर्वमान्य जो व्याख्या है या लक्षणों के रिगार्डिंग वो कौन कौन सी हो सकती है, कि किस तरीके से हो सकती है। यहाँ पर देख लेते हैं। ये देखिए, हिंदी और पाश्चात्य विद्वानों की परिभाषाओं के आधार पर कहा जा सकता है कि समय के साथ साथ काव्य की परिभाषाएं भी बदलती रहती हैं। तो ये स्वाभाविक सा है कि परिवर्तन ही प्रकृति का नियम माना जाता है। तो जिस तरीके से काव्य लक्षण या काव्य की जो परिभाषा पहले थी वैसी बात में नहीं रही, कालांतर में वो बदलती गई। और उपयुक्त जो सभी परिभाषाएं हमने पढ़ी है ना पिछले लेक्चर पिछले लेक्चर में भी, उनके आधार पर क्या है, नई कविता क्या है जो खरी नहीं उतरती है कविता के परिप्रेक्ष्य में, ठीक है। अतः काव्य की जो सार्वभौमिक लक्षण इस तरीके से हो सकता है काव्य का सार्वभौमिक लक्षण। ये देखिए, मानवीय अनुभूतियों की भाषा द्वारा की गई रसात्मक व कलात्मक अभिव्यक्ति को काव्य कहा जा सकता है। कि मानवीय जो अनुभूतियां हैं उनको जब हम भाषाबद्ध करते हैं उसमें रसात्मकता, कलात्मकता, अभिव्यक्ति को हम रखते हैं, उसी का नाम क्या दिया गया है, कविता कहा गया है। कि जो मनुष्य की अनुभूतियां हैं उनको हम भाषाबद्ध करते हैं, ठीक है, उसमें रस, आपकी कला, जो कवि कर्म है उसको हम डालते हैं, तभी आपकी कविता बनती है या काव्य या साहित्य बनता है। तो इस तरीके से जो सार्वभौमिक लक्षण दिया जा सकता है कविता का। तो ये थे कविता के लक्षण, जो जो भी महत्वपूर्ण नाम थे वो आपके बीच में मैंने रख दिए हैं। अगले लेक्चर में हम काव्य हेतुओं और काव्य प्रयोजनों के बारे में पढ़ेंगे और हमारा जो यूजीसी नेट की तैयारियां हैं ये यूं ही निरंतर चलती रहेंगी। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।